हमने फिछले वीडियो में जाना इस गोले के बारे में और आज हम जानने वाले हैं इससे आगे जैसे चाप, तुर्जिखंड और ब्रीत खंड तो आए इसको समझते हैं बसारते आप ध्यान से देखिएगा यहां पर आप सबको आसानी से दिख रहा होगा चाप जिसे अंगलिस में कहते हैं आर्क, मैंने आप पर दिख रहा है कि परिधी का कोई एक भाग को ब्रित का चाप कहते हैं गाईज कह रहा है परिधी का कोई एक भाग को ब्रित का चाप कहते हैं तो यहां पर यह जो आकरिती है मैंने आपको बता रहा है क्या है अब यहां पर यह जो आपके सामने जो रिखा दिख रहा है यह वाला यह हमारा क्या है परिधी है और इसका कोई एक भाग इसका कोई कि और दो यहां से यहां इस ह Audio यहां अ क्योक्त सब्स심िद्षी यह चाप हो गया धीरे धीरे ये क्या बन जाएगा धीरे धीरे ये एक बृत बन जाएगा तो यहाँ पर आप असानी से देख सकते हैं तो बृत का चाप आपको समझना है तो आप असानी से याद रखिए परिधी का कोई एक भाग को बृत का चाप कहते हैं तो यहां पर यह रहा परीध ही, अब इसका कोई एक भाग, यहां से लेकर करके यहां तक भी आया, तो हमारा एक क्या हो गया, यह हमारा एक चाप ही हुआ, ठीक है, तो चाप आपको किलेर रहा की नहीं रहा, तो आगय होगा, अब यहां से यहां, बार-बार मैं बता रहा हू आपको चाप के बारे में आ गया होगा ठीक है तो चलिए अब आगे समझते हैं तरजेखंड आपको आसानी से दिखरा होगा तरजेखंड ठीक है जिसे इंगलिस में कहते हैं सेक्टर ओके आगे मैंने लिख रखाया कि बृत का वह भाग जो दो तिरजाओं तथा साथ ही हिसले हैं उसका कौन सा भाग तो यह यहां पर और दीच वाला यहां पर होगा तो यहां तो मैंने आपको बता दिय है लिए यहां बिंदू से यह से बीच में हमारा केंडर है अब केंडर से यह परीधि में अगर कोई भी टर्च होता है रेखा तो इसको हम त्रिज्या कहते हैं तो एक त्रिज्या ये हो गया हमारा और दूसरा ये हो गया तो दो तिर्जाओं हो गया तो यहाँ पर दो तिर्जाओं और साथ ही चाप से घिरकर तो यहाँ पर यह जो आपको दिख रहा है यह क्या है चाप है तो चाप से घिर कर बनता है एक त्रिजे खंड कहलाता है तो यहाँ पर यह जो खाली अस्थान आपको दिख रहा है यह खाली अस्थान हमारा त्रिजे खंड है अभी भी आपको नहीं आया होगा ध्यान यहां पर यह रहा ब्रीट अब यहां पर मैंने आपको पिछले वीडियो में बता रखा है अब यहां से यहां कोई रेखा टच हुआ तो यहां से यहां कोई रेखा आया तो इसको हम कहते हैं त्रिज्या तो एक त्रिज्या यहां हो गया अब दूसरा त्रिज्या आप यहां भी ले सकती हैं तो एक त्रीजिया यहां और एक दूसरा त्रीजिया यहां और साथ ही यहां से यहां क्या हो गया चाप अभी भी मैं आपको बताया हूं ठीक है तो यहां से यहां चाप हो गया तो दो तिर्जाओं यहां पर एक त्रीजिया और एक यहां पर दो तिर्जाओं और दूसरा यहाँ और इस साथ में बड़ा सा यह चाप हो गया तो यह भी अस्थान हमारा क्या है त्रीजे खंड है ठीक है तो त्रीजे खंड आपको आगया होगा ठीक है तो आप आसानी से त्रीजे खंड को समझ सकते हैं देख सकते हैं तो यहाँ पर इसको अगर आप लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से इसे लिख लिजिए चलिए आगे अब हम समझते हैं बृत खंड आपको दिख भी रहा होगा बृत खंड जिसे एंगलिस में कहते हैं सेग्मेंट ओफ सरकल आगे मैंने लिख रहा है कि बृत का वह भाग जो एक जिवा और साथ ही चाप से घिर कर बनता है तो एक बृत खंड कहलाता है यहाँ पर आप ध्यान देजिए आपके सामने यह रहा गोला और इसे कह रहा है परिभासा कि एक जिवा अब यहां से यहां खीच दियें तो यह हमारा जिवा हो गया मैंने आपको बताया है यह जिवा हो गया और साथ ही चाप से घिर कर तो चाप यहां भी है अब यहां से यहां भी एक चाप है है या नहीं है तो यहां से यहां एक चाप तो यहां पर यह जो खाली अस्थान है यह खाली अस्थान हमारा क्या हो गया बरीत खंड और यहां भी दोस्तों यहां भी यहां भी एक चाप है तो यह भी खाली अस्थान बरीत खंड हुआ ओके यहां पर आप ध्यान दीजिए यहां पर मैं ब दीख रहा ये खाली अस्थान यही खाली अस्थान ही हमारा बृत खंड है अब यहां पर भी एक बृत खंड हो गया क्योंकि यहां एक चाप से घीर का घीरा है और एक जीवा से बनकर यहां पर हुआ है तयार तो एक जीवा और यहां पर साथ ही चाप से मिलकर बना यहां पर यही खाली अस्थान आपको दिख रहा है यही खाली अस्थान हमारा बृत खंड है तो बृत खंड को और भी आप समझ सकते हैं तो यह रहा आपके समने बृत और यहां पर इस तरह से भी आप ले सकते हैं जीवा कहीं पर भी और यहां से यह रहा चाप और यहां पर यह जो ख तो आज हम जाने ब्रित का चाप, और ब्रित खंड तो मैं जो भी बता हूं अगर आपको डाउट अभी भी मैं आसे लिखकर जरूर दूंगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिंद जाहिंद जाहिंद